हेलो फ्रेंड्स, आज हम ओरियो स्टीम्ड केक बनाने वाले हैं और इसलिए देखिए मैंने ले लिए पाँच पैकेट ओरियो बिस्किट्स और सबसे पहले हम इन बिस्किट्स के पैकेट्स को खोलेंगे और सभी बिस्किट्स को एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो एक पैकेट के अंदर फाइव पीसेस होती है, आप देख सकते हैं। ये देखिए मैंने वाइट cream की ली हुई है बिस्किट्स, आप चॉकलेट cream की भी जो आती है ना वो भी ले सकते हैं। तो जो आपको मार्केट में मिल जाए आसानी से आप वो ले लें। तो देखिए मैंने सभी बिस्किट्स को निकाल लिया है। अब इसके अंदर की जो cream है ना वो भी अलग शेक बाउल में एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे। तो इस तरह से मैं सभी cream को एक साइड में निकाल के रख लूँगी। तो ये देखिए मैंने सारी cream को निकाल लिया है और सभी बिस्किट्स cream से अलग हो गई है। तो एक साइड में हम बिस्किट को भी रख लेंगे। अब हम बिस्किट को पीसेंगे, एक पाउडर जैसा हम बना लेंगे, जिसके लिए मैंने ले लिया एक ब्लेंडर जार, जिसमें मैं सभी बिस्किट्स को डाल दूँगी और पीस लूँगी, एक पाउडर जैसा सब बना लूँगी मैं। तो ये देखिए मैंने इसे पीस लिया, बिस्किट्स को पाउडर जैसा बना लिया है। तो एक मिक्सिंग बाउल में सारे पाउडर को हम डाल देंगे। अब मैंने एक कप दूध ले लिया है, थोड़ा थोड़ा करके ये दूध इस बिस्किट के पाउडर में हम डालेंगे और एक बैटर जैसा हम बना लेंगे। तो ये देखिए हमारा बैटर बनके तैयार हो चुका है, हमें ऐसे ही चाहिए था। इतना सा दूध बच गया, लगभग तीन चम्मच। तो अब हम क्या करेंगे ना, एक एक टिन लेंगे, पहले इसे हम इसमें घी या ऑयल जो भी आप ग्रीस कर सकते हैं दोनों में से ग्रीस कर दें अच्छे से, ताकि जब हम इसे डिमोल्ड करें केक को तो आसानी से निकल जाए। इसके अंदर मैंने एक लगा दिया बटर पेपर और इसमें भी मैं थोड़ा सा बटर लगा दूँगी इस तरह से। तो ये देखिए मैंने अच्छी से इसे ग्रीस कर लिया है। अब हम क्या करेंगे ना, बैटर में डालेंगे इनो। तो यहाँ पे मैंने देखिए ग्रीन पैकेट वाली इनो ली हुई है, यह एक चम्मच हम डाल देंगे और एक चम्मच लगभग इसमें हम डाल देंगे पानी ऊपर से, ताकि रिएक्टिवेट करे। देखिए अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, हल्के हाथों से मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं बैटर कितना हमारा फूल चुका है, इसका मतलब हमारा केक काफ़ी स्पंजी बनने वाला है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने केक टिन ले लिया है, इसमें हम आधा बैटर डाल देंगे और अच्छी से बैटर को हम केक टिन में फैला लेंगे और आधा हम बाद में डालेंगे, अभी नहीं डालना हमें। आप वीडियो को पूरी देखिए, आपको अच्छी से वीडियो समझ में आ जाएगी। तो इस तरह से देखिए मैं इसे फैला ले रही हूँ।
अब मैं गैस के पास आ गई हूँ। मैंने एक पैन में पहले से एक गिलास पानी को गर्म करके रखा हुआ है। इसके ऊपर मैंने लगा दिया एक स्टैंड और इसी में अब हम केक टिन को रख देंगे। अब हम इसकी लीड को लगा देंगे और पाँच मिनट के लिए इसे हम Steam होने के लिए मीडियम लो फ्लेम में रखते हुए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद हम लीड को हटाएँगे। तो देखिए पाँच मिनट हो गए हैं और हमारा केक काफ़ी Steam अच्छे से हो चुका है। तो इस टाइम पे हम क्या करेंगे ना, हमने जो cream निकाल के साइड में रखी थी वह सारी cream इसमें इसके ऊपर रख देंगे इस तरह से देखिए। तो देखिए मैंने सारी cream को अच्छे से सजा दिया है केक के ऊपर। अब हमने जो आधा बैटर बचा के रखा था ना, वह बैटर हम इसी के ऊपर डाल देंगे इस तरह से देखिए। तो देखिए मैंने अच्छे से बैटर को फैला दिया है। तो अब हम क्या करेंगे, फिर से लीड को लगा देंगे और अब हम सात से आठ मिनट के लिए इसी इसी तरह से Steam होने के लिए मीडियम लो फ्लेम में रख देंगे। सात मिनट के बाद मैंने जब इसे चेक किया तो काफ़ी अच्छे से ये Steam हो चुका था। ये देखिए मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है और ये काफ़ी स्पंजी सॉफ्ट फुला फुला बना आप देख सकते हैं। जब यह ठंडा हो जाएगा ना तो एक नाइफ़ की हेल्प से हम चारों तरफ से इसे छुड़ा लेंगे, जिससे हम इसे जब डिमोल्ड करें तो बिल्कुल भी कोई परेशानी ना हो। अब हम एक प्लेट लेंगे, इसके ऊपर ढक देंगे और इसे बेक करेंगे, जिससे क्या होगा काफ़ी अच्छे से हमारा केक निकल जाएगा। ये देखिए कितनी आसानी से निकल गया ना। अब हम क्या करेंगे ना, इसके ऊपर जो बटर पेपर लगा हुआ था वो बटर पेपर हम इस तरह से हटा देंगे। तो आप देख सकते हैं कितना जालीदार केक बन के तैयार हुआ है। और अंदर से आप देख सकते हैं कितना अंदर में इसके अंदर कितना ज़्यादा चॉकलेट है। आप देख सकते हैं cream जो हमने डाली थी ना, इसी की वजह से हुई है ये काफ़ी चॉकलेटी बनाया। इस तरह से इसे मैं सीधा कर लूँगी और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा सॉफ्ट स्पंजी बनाया। अब मैंने देखिए यहाँ पे एक स्टैंड रख दिया जिसके ऊपर मैंने केक को रख दिया है। अभी हम चॉकलेट गनाश इसके ऊपर से डालेंगे। अगर आपके पास चॉकलेट गनाश ना हो तो आप चॉकलेट सिरप जो मार्केट में आती है ना वो भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से हम इसके ऊपर पोर कर देंगे सारे चॉकलेट को।
बिलीव मानिए काफ़ी ये चॉकलेटी बनी थी, बहुत टेस्टी बनी थी। मार्केट में ये काफ़ी कॉस्टली आपको मिलेगी और आप घर में बहुत सस्ती में ये बना सकते हैं। बहुत सस्ती में एकदम से चॉकलेटी केक अगर आपको खाना है तो आप तुरंत से घर में बनाइए, आप खाते रह जाएँगे और जो खाएँगे ना वो तारीफ़ किए बिना नहीं थकेंगे, इतनी टेस्टी बनती है। तो इस तरह से जब ये हल्की सी ठंडी हो जाएगी, चॉकलेट हमारा सेट हो जाएगा, तब हम क्या करेंगे ना, इसे कट करेंगे। आप अपने मनपसंद की शेप में इसे कट कर सकते हैं। इसे मैं पेस्ट्री के कट में सेव कर रही हूँ। ये देखिए कितनी चॉकलेटी है। इसे मैं एक पीस आपको निकाल कर दिखाती हूँ। देखिए अंदर से भी काफ़ी चॉकलेटी, ऊपर से भी चॉकलेटी, बहुत ही टेस्टी सी ये केक बन के तैयार हुई थी। Steam केक है ओरियो की। अब इसे एक प्लेट में मैंने निकाल लिया है, मैं आपको दिखाती हूँ। और अब क्या करेंगे ना, इसके ऊपर हम व्हिपिंग cream से हल्की सी एक डिज़ाइन दे देंगे। अगर आपके पास ना हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसे ऐसे भी खाइए। ये बस मैं एक डिज़ाइन दे दे रही हूँ, देखने में अच्छा लगता है। साथ में ऊपर से हम एक चेरी रख देंगे। तो हमारी Steam केक बन के तैयार है। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसे प्लीज़ शेयर कीजिए। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching my video.